आपका स्वागत है नमस्कार आज हम बनाएंगे एक बढ़िया सा स्वीडिस कोकोनाट लड्डू विट रावा यानि के सुजी उसके लिए हम एक मीडियम साइस कोकोनाट को क्लीन करके डाइस कर लिया फिर उसको मिक्सर जर में हम ग्राइंड करेंगे अब अच्छा से ग्राइंड करने के बाद इसमें हम मिलाएंगे लगफक फाइब स्पून सुगर सुगर अपना स्वाद के अनुसर डाल दिये लेकिन वह सुगर बाइंडिंग में भी हेल्प करता है तो इसलिए फाइब स्पून में डाली हूँ और इसको ग्रिटेट कोकोना के साथ हम मिक्स करके अच्छे से रख देंगे थोड़ी देर के लिए फिर एक पैन गरम करके उसमें एक स्पून घी डालूंगी और घी में लगफक 200 क्राम यानि दो कप रवा सुजी डालके उसको अच्छे से रोस्त करूंगी यह ब्राउन होने तक रोस्त करना है अच्छे से रोस्त करने के बद फिर उसमें हम एक इलैसी भी एद करेंगे इलैसी पॉडर या या अब बारिक इलैसी भी मलब अब सबुद इलैसी भी डाल सकते हैं फिर उससे खुस बच्छा आएगा यहां पर मैं डाल ली हूँ एक सबुत इलैसी कुट के फिर उसको अच्छे से फ्राइ करेंगे मलब रोस्त करेंगे चलाते रहना है गैस को धीमियास पर रखना है मीडिया मीट पे फिर हम एक साइड में ड्राइफ फुच भी काट कर लेंगे ड्राइफ फुच में में डाली हूँ कश्यूनात अमंज और रेजिन उसको थोड़ा चोटा-चोटा तुक्रा कर लिया फिर अज भी यह ब्राउन कलर हो गया तो इसमें ड्राइफ फुच एड़ करेंगे एड़ खुसबू अच्छा आ रहा है कि ही का और यह रोस्टेट बाला और अभी देखे तो यह अच्छा सा ब्राउन कलर हो गया है बुन्ना हो गया है यह बुन्ना बहुत इंपोर्टेंट है और अभी उसमें जाएगा वह पहले से रखा हुआ कोकोनट मिक्सर कोकोनट और सुगर मिक्सर फिर उसको धिमियास में सलाते रहना है इतना तक सलाना है कि यह अच्छे से लादू हम बाइन कर सकते हैं उसका स्टिकिनेस होना साहिए इसमें तो अभी हम अच्छे से सलाएंगे कर स्टिकों को बिल्कुल सोड़ना नहीं गयास को धिमियास पी रखना है यह बहुत ही स्टिक लदू मदनता है गषिस अब धर में हम इसमें भी बनाता ही अब आपको भी अच्छा लएगा गेस्ट को भी पसंद आएगा है है हम यह पुन्ना अल्मस्थ हो गया है हम इसको अभी उनली से देखेंगे उनली के टिप में अगर यह लग रहा है कि बाइंड हो रहा है तो मतलब यह हो गया है और अभी ही हम गैस को आफ कर देंगे और थोड़ थोड़ा क्वांटिटी में प्लेट में निकल के थोड़ा थंदा होने से उसको बाइंड करेंगे लड़ू के आकर में अगर आपको बाइंडिंग में थोड़ा प्रोब्लेम हो रहे है तो हाथ में थोड़ा थंदा पानी या मिल्क लेके थोड़ा बाइंड कर सकते क्योंकि थोड़ा गरम है अगर गरम गरम ही उसको बाइंड करना है ठांदा होने से इसका बाइंडिंग कॉम्पोनेंट चला जाएका स्टिकिनेस तो अच्छे से लद्दू नहीं बनेगा अब इसको बर्फी का आकर भी दे सकते हैं और असान होगा अभी देखें यह बरिया सा तयार है हम एक मीडियम साइस कोकुनात में अल्मोस्ट मेरा थर्टी लद्दू बन गया है देखें यह बहुत ही टेस्टी है अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेरे सेनल को सब्सक्राइब करना आप सभी को दिवाली के बहुत चारे सुब कमना है एंजोई हैपी दिवाली थेंक्स पर वाचिंग बाई फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ